पर काम के प्रते वो बिल्कुल भी शांत नहीं है उनने एक अलगी जिनून है एक अलगी जिद है वो जिद है अपने ही लक्षे को बार-बार पै करने की अपने ही अपनी ही अचीवमेंट को अपने ही तारगेट को बार-बार आगे बढ़ाने की यानि की कमपनी अगर उनके कोई टार्गेट सेट करती है तो उसे अचीव तो करते हैं उसके आगे अपना टार्गेट खुदी सेट कर लेते हैं वेल ही इस वान सर्च परस्नालिटी जिनका नेट्वर्क मार्केटिंग में डिरेक्ट सेलिंग में काम करने का अंदाज ही अने आप लोगों को बहुत कुछ इनसे सीखने को मिलेगा यह वही है जिनकी सोच बड़ी है और उसी सोच का अंजाम है कि आज इनके घर में खड़ी यह चंचमाती का रहे उस कार का नाम जैगुआर है तो लेडी से जैनमें आएए आपको इनकी डॉक्युमेंटरी दिखाते हैं कि कैसे इन्होंने शुरवात करी और आज किस मौकाम पर यह पहँच चुके मैं चाहूंगी कि एक बार दोनों वाद उपर करके जोर्दार नाल महिपाल सिंग्जी के इनकी जितनी तारिफ की जाए उतनी ही कम है यह सच्चे इमांदार और शांती पून व्यक्तितु के इंसान है और इनका यही शांस वभाव ही इन्हीं तरक्टी की इनूचाईं पर ले के आया है इनकी तरक्टी के पीछे यह खुद की महनत है इनकी लोगों की प्रती मदद, लोगों को उसमें कोई डालेक्शन और जो कोई इन्हें आगे बढ़ने के रिडालेक्शन मिलते हैं उसे निभाने का 100% ज़स्पा ही उन्हें रॉयल डाइमेंड बनाता है महिपाल सिंग डारेक सेलिया की बिन्या में एक ऐसा नाम है जिसको लोग भारत में ही नहीं पूरे विश्व में पहचानते हैं लेकिन एक समझ था जब ऐसा नहीं था महिपाल जी का जन्म राजिस्थान में सीकर के छोटे से घाउ में हुआ था बच्पन से इनको पढ़ाई लिखाई में बहुत रूची थी ये भी पढ़ लिखकर बढ़ा आदमी बनना चाहते थे इन्होंने दिल से पढ़ाई लिखाई की और फिर उन्हीं एक सरकारी नौकरी करने का मौका मिला लेकिन दो उसकी नौकरी से संतुष नहीं थे और नहीं उनके सपने पूरे हो रहे थे जहां बहरत का हरकित की सरकारी नौकरी के दरस्ता है उसी सरकारी नौकरी को सपने पूरे ना होने के कारण उन्होंने छे साल में छोड़ने का निर्णा लिया और अपनी जिन्दगी को नई पिशा देने के लिए इन्होंने डारिक सेलिंग करने का फैसला किया 2006 के शुपात में इन्होंने एक डारिक सेलिंग कम्पनी में काम किया और बहुत मेहनद की और काम्यावी फिर प्राप्ट की इनके सपने बहुत बड़े थे और कहीं न कहीं इन्हें वो अधुरे नजर आ रहे थे जो उन्हें पूरे करने थे और इस बीच इनकी मुलाकात संजीव सर से हुई जिनके माध्यम से उन्हें एक डम्री पीयल से जोडने का मौका मिला तब ही उन्हें महसूस हुआ कि यहीं वो प्लाटफॉर्म है जिसे वो 2006 से ढून रहे थे यहीं वो रास्ता है जिस पर चलकर वो जिन्दगी की सारी मंजिले प्राप्त कर सकते हैं और उन्होंने एक डम्री पीयल में डिरेक्ट सेलिंग करने का निर्णे लिया हमारी प्रॉडक्स के रिजर्ट्स दे क्यों होने अपनी पूरी जिन्दगी एडम्ली पियर में रहने का फैसला किया एडम्ली पियर जॉइन करने के मात्र एक वर्ष में करोड़ पती अचीब करने बाले वो पहले व्यक्ति है दू साल में दो करोड और तीन साल में चार पांच करोड के मालिक बन चुके हैं आज महिपाल जी के साथ लापोन लोग काम करते हैं वो जैगवा के मालिक है और द्वारका में उनका एक उपसूरत घर है वो इक बाधने मेधरिन और आरामधायक से नगी जी रहे हैं तो आईए स्वागत करते हैं महिपाल सिंजी का